ये मेरा होममेड different different flavour का Butter है। घर में बनाई हूँ, कैसे बनाई हूँ पूरा वीडियो देखिए, पता चलेगा। पहले भी मैं आपके साथ शेयर की हूँ homemade butter और घर में कैसे घी बनाएं, घर में कैसे Butter बनाएं। अगर आप नहीं देखे हैं तो उसका recipe का लिंक मैं दे दूँगी। Welcome back to nandini's kitchen. सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ homemade butter से different different फ्लेवर में कैसे जनरेट की हूँ। जो भी नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें यमी, हेल्दी और क्विक recipe देखने के लिए। आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी। Butter को आप रोटी, पराठा, पिज़्ज़ा, बर्गर, किसी में भी, ब्रेड, किसी में भी आप लगा के खा सकते हैं। बहुत ही tasty और बहुत ही अच्छा लगेगा। आप ज़रूर ट्राई करेंगे। ये है homemade butter जो मैं आज सुबह निकाली, उसको मैं फ्रिज में रख के टाइट नहीं की हूँ। ये एकदम सॉफ्ट है, तो इसी का ही हम बनाएंगे different different फ्लेवर का ये Butter. मैं यहाँ पे आपको पांच फ्लेवर का Butter दिखाऊंगी, जो कि मैं एक बाउल छोटा-छोटा ले ली हूँ। आपको दिखाने के लिए इसमें इजी रहेगा। आप किसी डिब्बे में इसको भर के रख सकते हैं जब घर में बनाएं। तो इसमें मैं पहला वाला जो बना रही हूँ ये है ब्लैक सॉल्ट। थोड़ा सा Butter निकाल के ले ली हूँ, इसमें थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट डालूंगी। और ये गार्लिक एकदम कद्दूकस किया हुआ गार्लिक है, पिसा हुआ गार्लिक नहीं है, कद्दूकस करके लेंगे ताकि जब हम खाएंगे तो मुंह में एकदम छोटा-छोटा दाना इसका आएगा। अगर आपको इसका फ्लेवर अच्छा नहीं लगता है गार्लिक का तो आप ये वाला अवॉइड कर सकते हैं, गार्लिक मत डालिए आप। दोनों को हम अच्छा से मिक्स कर देंगे और ये हमारा garlicbutter रेडी हो गया। ये Butter ब्रेड में, पिज़्ज़ा में बहुत ही अच्छा लगता है, बर्गर में भी ये बहुत ही अच्छा लगेगा। इसको मैं रख देती हूँ साइड में, एक और बाउल में लेती हूँ और उसमें निकाल देती हूँ थोड़ा सा और Butter. इसका मैं फ्लेवर क्या बनाती हूँ देखते हैं। इसमें हम निकाल देंगे थोड़ा सा Butter और इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ ये धनिया, एकदम छोटा-छोटा कटा हुआ ये धनिया, और उसके साथ मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा ब्लैक पेपर का पाउडर। पाउडर ही लेंगे यहाँ पे, कूट के लेंगे तो वो मुंह में आएगा, यहाँ पे ये वो अच्छा नहीं लगेगा। ये वाला फ्लेवर भी ब्लैक पेपर का, Butter बहुत ही अच्छा लगता है, ब्रेड में, रोटी पराठा में, पिज़्ज़ा में बहुत ही अच्छा लगेगा। इसमें मैं एक चीज़ और ऐड कर रही हूँ, ये है ओरेगानो। आप यहाँ पे चिली फ्लेक्स ले सकते हैं, पिज़्ज़ा मसाला ले सकते हैं, सब आजकल मार्केट में मिलता है। आप चाहें तो अपने मनपसंद से इसका दूसरा कुछ वेरिएशन भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें लास्ट में ऐड करेंगे थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट। ब्लैक सॉल्ट से इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाता है। सारे Butter में मैं ब्लैक सॉल्ट ही यूज़ की हूँ, वाइट सॉल्ट का यूज़ नहीं की हूँ। सारे को मिक्स कर देंगे और ये वाला Butter हमारा तैयार हो गया। आप अगर घर में Butter नहीं बनाते हैं तो मार्केट में जो Butter मिलता है उसको भी ला के रूम टेम्परेचर में लीजिए और इसमें भी आप different different वेरिएशन डाल के उसका टेस्ट चेंज करते रहिए तो वो खाने में भी अच्छा लगेगा। अब लेती हूँ मैं एक दूसरा बाउल, उसमें मैं लूँगी एक स्पून Butter और इसमें मैं ऐड करूँगी कटा हुआ धनिया और कद्दूकस किया हुआ गार्लिक, थोड़ा सा ओरेगानो और थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट। इसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आएगा। पहले मैं जो धनिया पत्ता और ओरेगानो डाली थी उसमें मैं कद्दूकस किया हुआ ये गार्लिक नहीं ऐड की थी, अब इसमें ऐड कर रही हूँ। जिसको गार्लिक का फ्लेवर अच्छा लगता है वो हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है, वो यहाँ पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पे चाहे तो ब्लैक पेपर भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो चिली फ्लेक्स भी यूज़ कर सकते हैं। और हल्का सा सॉल्ट, ब्लैक सॉल्ट यूज़ करें। ब्लैक सॉल्ट डाल के हम सारे सारे को मिक्स कर देंगे और ये एक फ्लेवर हमारा तैयार हो जाएगा। सबको मैं मिक्स कर देती हूँ और इसमें एक चीज़ मैं डालना भूल गई थी, वो मैं ऐड कर देती हूँ ओरेगानो। ये वाला फ्लेवर भी ब्रेड में, रोटी पराठा में और पिज़्ज़ा में, पास्ता में बहुत ही अच्छा लगेगा। आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में लिखें कि आज आपका ये Butter, homemade butter में साथ जो वेरिएशन दिए हैं, जो फ्लेवर डालें आप, वो कैसा लगा। इसको मिक्स करके मैं रख देती हूँ साइड में और लेती हूँ एक बाउल। उसमें मैं जो अभी दिखाऊंगी आपको, ये बच्चों को बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही पसंद आएगा बच्चों को, क्योंकि इसको मैं मीठा बनाऊंगी। कैसे क्या डाली हूँ देखते हैं। बाउल में निकाल देती हूँ थोड़ा सा Butter. आपको सुन के लगता होगा कि Butter वो भी मीठा, पता नहीं कैसा लगेगा, लेकिन एक बार बनाइए ज़रूर और बताना मुझे कमेंट में कि आपका ये मीठा वाला Butter कैसा बना। बहुत ही यमी सा टेस्ट आपको लगेगा ये। इसमें मैं मिठास के लिए डाल रही हूँ एक स्पून हनी। जो बच्चे मीठा पसंद करते हैं वो इसको बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे। इसमें मैं थोड़ा सा हनी डाल दी, एक स्पून बराबर हनी। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ मिल्क चॉकलेट। मिल्क चॉकलेट को मैं मेल्ट कर दी हूँ और उसमें से टू स्पून मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। आप यहाँ पे कोकोआ पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, कॉफ़ी पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और इसको हम अच्छा से मिक्स करके ये बना लेंगे हम बच्चों का पसंदीदा मीठा वाला Butter. अच्छा से मिक्स करने के बाद ये हो जाएगा हमारा तैयार मीठा homemade butter. अब मैं लेती हूँ एक और बाउल और उसमें मैं निकाल लूँगी एक आ, स्पून Butter का। उसमें मैं ऐड क्या करती हूँ, ये वाला हम बनाएंगे मस्टर्ड फ्लेवर में, यानी कि जो मस्टर्ड सॉस मिलता है मार्केट में, मस्टर्ड सॉस मैं यहाँ पे एक स्पून ले रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं ले रही हूँ, छोटा सा स्पून ले रही हूँ। और उसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ओरेगानो। यहाँ पे हम सॉल्ट देख के ध्यान से यूज़ करेंगे क्योंकि इसमें जो मस्टर्ड सॉस है उसमें सॉल्ट ऑलरेडी है, तो आपको अगर चाहिए एक्स्ट्रा सॉल्ट तो आप यूज़ करिए, अदरवाइज़ इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पे ये मस्टर्ड Flavour bala butter तैयार हो गया। बहुत ही यमी taste देगा, बहुत ही बढ़िया लगेगा। आप लोग ज़रूर इसको ट्राई करें घर में। आज मैं इसी Butter में से जो गार्लिक Flavour bala butter है वो लेके आटा लगाई हूँ और उसी आटे में से ये पराठा बनाई हूँ। बहुत ही tasty, कितना सॉफ्ट हुआ है वो भी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। इसमें एक छोटा सा एक टुकड़ा तोड़ के मैं दिखाती हूँ ये कितना सॉफ्ट हुआ है। आप लोगों को आज का ये homemade butter का वेरिएशन जो फ्लेवर different different di hun कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना। अच्छा लगा तो एक एक लाइक करना, फिर मैं कुछ लेके आऊँगी। तब तक के लिए बाय।